Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। महंगाई का अटैक हुआ है अर्थव्यवस्था पे भी और Stock Market पे भी। जबरदस्त बिकवाली देखने को मिल रही है इंडियन मार्केट्स पे ही नहीं, ग्लोबल मार्केट्स पे। और आज भी बिकवाली का ही दिन था। पहले तो ओवरनाइट क्यूज अच्छे नहीं थे, अमेरिकन मार्केट्स भारी भरकम बिकवाली के साथ हुए थे बंद। अमेरिका में महंगाई दर 8.3 परसेंट आई है, ये पिछले महीने के मुकाबले कम है। पिछले महीने थी 8.5 परसेंट, लेकिन अब 8.3 परसेंट, लेकिन अनुमान था 8.1 परसेंट का। तो महंगाई 8 परसेंट से ऊपर आना वही टेंशन की बात थी। और उसके बाद हमने देखा कि अमेरिकन मार्केट्स लोअर लेवल पे जाके बंद होते हुए नजर आए। लेकिन आज जब बाजार खुलने वाले थे इंडियन मार्केट्स, तो उसमें एसजीएक्स बता रहा था कि जबरदस्त बिकवाली के बीच शुरुआत होगी, 160 से 180 पॉइंट्स का गैप डाउन देखने को मिल सकता है, 16,000 के करीब खुल सकते हैं। और बिल्कुल उसी तर्ज पे खुले, 16,021 आज के दिन का ओपन हुआ, लेकिन शुरुआती 15 मिनट में ही ढेर हो गए। पहली सांस ली 15,900 पे जाके, जी हाँ, उसके बाद दिन भर 15,800, 15,900 इसी रेंज पे कामकाज होता हुआ नजर आया, लेकिन अंत में जाते आते बिल्कुल सरेंडर कर दिया। आज वीकली एक्सपायरी का दिन था, दिन का लो लगा दिया अंत में 15,735 का। जैसे कि आप जानते ही हैं कि एलआईसी की आईपीओ की होने वाली है लिस्टिंग, तो ऐसे में 5paisa आपके लिए लेकर आया है एक एक्सक्लूसिव आईपीओ ऑफर। अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट खोलिए 5paisa के साथ, जिसके जरिए अगर आप लिस्टिंग के बाद एलआईसी के शेयर्स में ट्रेड करते हैं तो उस पर लगने वाली ब्रोकरेज पर आपको मिलेगा दो हजार रुपए तक का कैशबैक। और ये ऑफर एलआईसी की लिस्टिंग के 15 दिन तक वैलिड रहेगा, तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa ऐप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब तो सबको पता है, निवेश हुआ आसान और लाभदायक। आज के दिन की क्लोजिंग थी 15,808, 359 पॉइंट्स डाउन। निफ्टी लगभग सवा दो परसेंट गिरा है। निफ्टी बैंक एक हजार एक सौ इकसठ पॉइंट्स की गिरावट के साथ 33,532 के लेवल पर बंद होता हुआ नजर आया। सवा तीन परसेंट से ज्यादा लुढ़क गया निफ्टी बैंक और डेंट मार दिया आज के सत्र में। बैंकिंग स्टॉक्स ने, फाइनेंशियल स्टॉक्स में जबरदस्त बिकवाली देखने को मिली है। सेंसेक्स 52,930 के स्तर पर पहुंच गया है और आज जो गिरा तो एक हजार एक सौ अट्ठावन पॉइंट साफ हो गए। नेगेटिव क्या था, सबसे ज्यादा दबाव किसका था? HDFC bank, Reliance Industries, Bajaj Finance, ICICI bank, HDFC, ये तमाम स्टॉक्स आज बाजार पर दबाव डाले हुए थे। ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट पे ही सेल ऑफ देखने को मिल रहा था, जिसमें एडवांस डिक्लाइंस निफ्टी के देखोगे तो पचानवे शेयर्स लाल निशान में और मात्र पांच शेयर्स हरे निशान में दिखाई देंगे, लेकिन परसेंटेज गिरावट के टर्म्स वाले स्टॉक्स की ज्यादा थी। इक्विटी फ्यूचर्स में जहां पर बड़े सौदे डलते हैं वहां पर बानवे परसेंट शेयर्स आज लाल निशान में बंद होते हुए नजर आए हैं। पहले निफ्टी गेनर्स बता दें, क्योंकि बहुत ज्यादा बिकवाली थी तो कुछ स्टॉक्स जो चुनिंदा स्टॉक्स हल्की खरीदारी जहां पर हो रही थी, परसेंटेज बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन फिर भी विप्रो यहां पर तेजी बनती हुई नजर आई। Eicher motor, HCL tech, TCS, doctor Reddy's कुछ संभालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो काम नहीं आया क्योंकि गिरावट की परसेंटेज देखिए आप, पहले है अदानी पोर्ट्स लगभग छह परसेंट टूटा, इंडसइंड बैंक साढ़े पांच परसेंट से ज्यादा का गोता लगा गया, टाटा मोटर्स चार परसेंट टूटा, टाटा स्टील चार परसेंट नीचे बंद हुआ है और जेएसडब्ल्यू स्टील की हालत थी खराब, पौने चार परसेंट आज गिरावट के साथ हुआ है बंद।
कल इंपॉर्टेंट ये है कि एमएससीआई का सेमी एनुअल इंडेक्स रिव्यू होना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है Stock Market के लिए, क्योंकि इसमें अगर कुछ स्टॉक्स की वेटेज बढ़ती है या फिर कोई नए स्टॉक्स एमएससीआई की लिस्ट में शामिल होते हैं, एमएससीआई इंडेक्स में शामिल होते हैं, तो उनमें इनफ्लोज ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी विदेशी निवेशक वहां पर इन्वेस्टमेंट करेंगे, पैसिव इन्वेस्टमेंट्स, ऐसी संभावना बढ़ जाती है। इकतीस मई से ये बदलाव जो होंगे ये इंप्लीमेंट होंगे, लेकिन कल मॉर्निंग में पता लग जाएगा कि एमएससीआई इंडेक्स का हिस्सा कौन बना और कौन निकला बाहर। लेकिन दो रिपोर्ट्स जो हैं उनका अपडेट मैं आपको दे दूं। पहले है Edelweiss alternative and quantitative research का अनुमान, वो ये कह रहा है कि एमएससीआई स्टैंडर्ड इंडेक्स का हिस्सा जो तीन स्टॉक्स बन सकते हैं उसमें है जेएसपीएल, अदानी पावर और टाटा एलेक्सी। इनफ्लोज आपकी स्क्रीन पे है। जेएसपीएल में लगभग 150 मिलियन यूएस डॉलर्स का इनफ्लो हो सकता है इससे, अदानी पावर 150 मिलियन यूएस डॉलर्स का इनफ्लो हो सकता है और टाटा एलेक्सी में 190 मिलियन यूएस डॉलर्स का अनुमानित inflow Edelweiss alternative and quantitative research बता रहा है कि हो सकता है। एमएससीआई स्टैंडर्ड इंडेक्स से जो बाहर हो सकता है उसमें एक स्टॉक बताया गया है वो है एचडीएफसी एएमसी। अनुमान है कि अगर बाहर हुआ तो लगभग पचासी मिलियन यूएस डॉलर्स का आउटफ्लो देखने को मिल सकता है और रिलायंस इंडस्ट्रीज की एमएससीआई इंडेक्स में वेटेज बढ़ सकती है और अगर ऐसा हुआ तो लगभग 180 से 200 मिलियन यूएस डॉलर्स का इनफ्लो रिलायंस इंडस्ट्रीज में भी देखने को मिल सकता है। एक और रिपोर्ट है एमके ग्लोबल की, जिनका अनुमान यह है कि एमएससीआई इंडेक्स में से कोई बाहर तो नहीं होगा, लेकिन जो अंदर आने का क्राइटेरिया है कुछ स्टॉक्स फुलफिल कर रहे हैं और हो सकता है कि ये एमएससीआई इंडेक्स का हिस्सा बन जाए, जिसमें बैंक ऑफ बड़ौदा प्रोमिनेंट है, अट्ठावन मिलियन यूएस डॉलर्स का इनफ्लो हो सकता है और वेटेज हो सकती है इसकी 0.16% एमएससीआई इंडेक्स में। टाटा एलेक्सी 131 मिलियन यूएस डॉलर का इनफ्लो हो सकता है अगर शामिल हो गया और 0.37% की वेटेज कैरी करेगा। एनएमडीसी 60 मिलियन यूएस डॉलर्स का इनफ्लो हो सकता है और वेटेज ये कैरी करेगा 0.17% की। अदानी पावर और एयू बैंक दोनों ही स्टॉक्स हो सकता है कि एमएससीआई इंडेक्स का हिस्सा बन जाएं और 0.37% 0.29% का वेटेज कैरी करेंगे रिस्पेक्टिवली। इनफ्लो होगा 132 मिलियन या 104 मिलियन रिस्पेक्टिवली इन दोनों ही स्टॉक्स में, ऐसा एमके ग्लोबल का अनुमान है। अगर इंस्टीट्यूशनल एक्टिविटी देखें तो एफआईएस बिल्कुल रूठे हुए हैं इंडियन मार्केट से और यही प्रूफ हो रहा है। मई महीने में कोई भी ऐसा दिन अब तक नहीं देखा जहां पर एफआईएस की कैश मार्केट में खरीदारी की फिगर आई हो और आपको पता ही है कि मई महीने में बहुत क्वांटम के साथ बाजार टूटा है। और डेटा देखिए आप, मई महीने में अब तक लगभग चौंतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए कैश मार्केट में एफआईएस की ओर से बिकवाली हो चुकी है, जिसमें आज यानी कि 12 मई को 5,255 करोड़ रुपए की बिकवाली हुई, 11 मई को 3,609 करोड़ रुपए की बिकवाली, 10 मई को 3,960 करोड़ रुपए निकालते हुए नजर आए एफआईएस। 9 मई का डेटा ये बताता है कि 3,361 करोड़ रुपए निकाले गए। 6 मई को 5,517 करोड़ रुपए की बिकवाली एफआईएस ने की है। 5 मई को दो हज़ार चौहत्तर करोड़, 4 मई को तीन हज़ार दो सौ अट्ठासी करोड़ रुपए की बिकवाली और 2 मई को एक हज़ार आठ सौ तिरपन करोड़ रुपए की बिकवाली एफआईएस के फ्रंट से हुई है कैश मार्केट में। कह सकते हैं कि डीआईआईज लगातार खरीदते चले जा रहे हैं मई में, लेकिन कब तक बाजार संभलेगा ये कहना इस समय मुश्किल है। और एफ I S की पिछले एक साल से ज़बरदस्त बिकवाली हुई है और मई में तो हैरान कर दिया है अब तक। लेकिन सेक्टर स्पेसिफिक आज जो टूटे उसमें थे फाइनेंशियल्स, स्पेशली बैंक्स, जिसमें पीएसयू बैंक्स, पीएनबी नतीजों के बाद लगभग तेरह परसेंट ढेर हो गया। अच्छा, पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स ही लगभग सवा पांच परसेंट से ज्यादा टूटा है आज, उसमें सबसे ज्यादा टूटा है पंजाब नेशनल बैंक। नतीजों के बाद मुनाफे की फिगर बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड लाइंस पे नहीं आई थी, उसका असर आता हुआ नजर आया। बैंक ऑफ India छह परसेंट साफ हुआ, पंजाब एंड सिंध बैंक पांच परसेंट ज्यादा टूट गया, bank of Baroda, Canara bank साढ़े चार परसेंट से पांच परसेंट लुढ़कते हुए नजर आए, इंडियन बैंक, यूनियन बैंक और एसबीआई तीन परसेंट से साढ़े चार परसेंट ढेर हो गए। निजी क्षेत्र के बैंक्स में बिकवाली हुई। कल थोड़ी उम्मीद बनी थी कि बैंकिंग हो सकता है कि बाजार को सहारा दे दे, लेकिन आज बैंकिंग ही सरेंडर कर गया, तो बाजार का संभलना तो लगभग तय था कि आज नहीं हो पाएगा, बाजार से कुछ भी आज एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। और लग और यही हुआ है प्राइवेट बैंक्स में आज के सत्र में। इंडसइंड बैंक पांच परसेंट साढ़े पांच परसेंट टूटा, फेडरल बैंक पांच परसेंट से ज्यादा टूटा, RBL, IDFC first bank, Axis bank में साढ़े तीन परसेंट से साढ़े पांच परसेंट की गिरावट देखने को मिली। कोटक बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक सवा दो परसेंट से पौने तीन परसेंट लुढ़कते हुए नजर आए। हैवी वेट्स में बिकवाली थी। फाइनेंशियल सर्विसेज एक और तबका जहां पर बिकवाली, श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस साढ़े पांच परसेंट लुढ़का, Muthoot finance, ICICI Prudential, Bajaj finance, Bajaj Finserv, PEL, HDFC, इन स्टॉक्स में तीन परसेंट से चार परसेंट का क्रैक आज के सत्र में पड़ा है। मेटल्स, ये तो खैर इस सीरीज के ही सबसे अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक्स हैं। जेएसएल हिसार लगभग साढ़े सात परसेंट टूटा, एपीएल अपोलो साढ़े चार परसेंट टूटा, वेदांता टाटा स्टील चार परसेंट ढेर हो गए, steel authority, Hindalco, JSW steel पौने चार परसेंट लुढ़कते हुए नजर आए। तो दिक्कत तो है, साफ पता लग रहा है कमोडिटी स्टॉक्स में भी। एनर्जी स्टॉक्स का दिन बिल्कुल नहीं था। अदानी ग्रीन आठ परसेंट टूट गया, अदानी ट्रांसमिशन पांच परसेंट टूट गया, टाटा पावर, एनटीपीसी ये पौने तीन परसेंट से तीन परसेंट लुढ़के हैं और रिलायंस इंडस्ट्रीज खुद हैवी वेट दो परसेंट लुढ़क कर हुआ है बंद। ऐसे बाजार में खरीदारी कहाँ करें समझना इस समय बहुत ज़्यादा मुश्किल है। कौन सा स्टॉक कब टूट जाए पता नहीं लगता, ओवरनाइट रिस्क बहुत ज़्यादा हो गया है तो कैरी नहीं होती है ऐसे बाजार में पोजीशंस लंबी। लेकिन मिड कैप गेनर्स की सूची गिरते बाजार में जो चढ़ा उसमें था इंडो काउंट, लेटर हाफ में तो जो खरीदारी हुई है इसमें साढ़े पंद्रह परसेंट ऊपर बंद हुआ है। अब ये नहीं कह सकते कि कितने समय तक ये गेन्स टिकेंगे। के आर बी एल साढ़े पंद्रह परसेंट ऊपर बंद हुआ, सुबह से ही एक्टिविटी बहुत तेज थी। अवंती फीड्स नतीजों के बाद चढ़ गया साढ़े तेरह percent. India bulls housing finance कल बीस परसेंट टूटा था, लेकिन आज लोअर एंड से जो रिकवरी आई है तो सात परसेंट उछला है। नेटवर्क एटीन लगभग छह परसेंट उछला, कल्याणी स्टील साढ़े पाँच परसेंट उछला और गुजरात गैस हाल फिलहाल में अच्छी एक्टिविटी शो की है उसने और आज भी साढ़े पाँच परसेंट उछल कर हुआ है बंद। प्राइमरी मार्केट में प्रूडेंट कॉर्पोरेट एडवाइजरी सर्विसेज का आईपीओ आज बंद हुआ है, पाँच सौ अड़तीस पॉइंट छह करोड़ रुपए जुटाना चाहती थी, वो उन्होंने जुटा लिए हैं, one point two two time subscribe हो चुका। इसके अलावा डिलीवरी और वीनस पाइप्स का आईपीओ जो है वो कल बंद होने जा रहा है। डिलीवरी जो है लॉजिस्टिक्स कंपनी पाँच हज़ार दो सौ पैंतीस करोड़ रुपए जुटाना चाहती है।
लेकिन अभी तक 0.23 टाइम्स के ही सब्सक्रिप्शन फिगर्स आए हैं, तो वीक सब्सक्रिप्शन हैं। वीनस पाइप्स बहुत छोटा इशू है, 165.4 करोड़ का, लेकिन ओवर सब्सक्रिप्शन आंकड़े हैं, 4.43 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हो चुका है ये आईपीओ। अब आगे क्या होगा, देखिए बढ़ती महंगाई इस समय सरदर्द बनी हुई है सभी कंट्रीज के लिए, और आप देख रहे हैं कि ग्लोबल फ्रंट पे ग्लोबल इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए सभी सेंट्रल बैंक्स एक साथ मिलके अब स्टेप्स उठा रहे हैं और ब्याज दरों में इजाफा लगभग तय है कि और भी होता हुआ नजर आएगा। अब अमेरिका में हमने 8.3 परसेंट का आंकड़ा देखा महंगाई में, लेकिन जो India में बाजार बंद होने के बाद जो आंकड़ा है उसमें भी 7.79 परसेंट इन्फ्लेशन फिगर आई है। अप्रैल महीने में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 7.5 परसेंट की इन्फ्लेशन फिगर आएगी, बढ़ गई है और इससे और टेंशन बढ़ गई है आरबीआई की। तो बाजार में अटकलें ये लग गई हैं कि अब हो सकता है कि अगली बैठक में भी आरबीआई ब्याज दरों को बढ़ाने पर फैसला ले ले। आईआईपी ग्रोथ मार्च महीने में 1.9 परसेंट आई है, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 1.5 परसेंट का आंकड़ा आएगा, उससे तो ठीक है, लेकिन जो मुख्य चिंता है आरबीआई की वो महंगाई को है और आरबीआई गवर्नर ने साफ तौर पर कह दिया था कि महंगाई को कंट्रोल करना ही आरबीआई की इस समय प्राथमिकता है। देखते हैं अब ब्याज दरें यहाँ से और कितना बढ़ती हैं, लेकिन बाजार उसको पहले ही पचाने की कोशिश कर रहा है, पहले ही फैक्टर इन करने की कोशिश कर रहा है कि जून में क्या फैसला होगा। बाजार पहले उसको डिस्काउंट कर रहा है। आज 16,000 के लेवल के नीचे गए तो उसके बाद डाउनसाइड रिस्क और ओपन हो गया। हमने देखा दिन भर 16,000 के लेवल को हमने अटेम्प्ट दोबारा करा ही नहीं, और अब जो निफ्टी का अगला पड़ाव है वो है 15,670, 15,550। इन लेवल्स पे अगर संभल गए तो बहुत अच्छा, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेंट, बहुत ज़्यादा बिकवाली ऑलरेडी हो चुकी है, पोर्टफोलियो डैमेज हो चुके हैं। लेकिन हाँ, इन लेवल को होल्ड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। अच्छा, निफ्टी बैंक से भी उम्मीद बहुत कम लगाई जा सकती है, क्योंकि आज वहाँ पर भी मेजर इंपॉर्टेंट लेवल जो था तैंतीस हज़ार नौ सौ वो ब्रीच हुआ, उसके नीचे गया तो जो बिकवाली होती देखी हमने आज के सत्र में। अब बैंक निफ्टी के लिए जो अगला अगला पड़ाव है वो है तैंतीस हज़ार से तैंतीस हज़ार पचास। देखते हैं कि यहाँ पर आके कुछ सपोर्ट लेता है कि नहीं, लेकिन हाँ सेंटीमेंट तो बिगड़ा है। देखिए ट्रेडिंग करना इस समय मार्केट्स में बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक देखेंगे तो बहुत स्टॉक्स ऐसे हैं जो अब जहां पर हो सकता है कि वैल्यू बाइंग इमर्ज होती हुई नजर आए। बाजार किस लेवल पे थमेगा ये कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप नियमित निवेश की स्ट्रैटेजी अपनाएंगे अब मार्केट्स में, हो सकता है कुछ महीने आपको दिक्कत हो, बाजार में प्रेशर पड़ता हुआ नजर आए। अगर आप नियमित निवेश over a period of long term करेंगे तो हो सकता है यहाँ से अच्छे रिटर्न्स इंडियन मार्केट्स में आपके पोर्टफोलियो में डिलीवर हो जाएं। ट्रेडिंग में ऑब्वियसली ट्रेडिंग कम्युनिटी के लिए थोड़ी दिक्कत बढ़ गई है, लेकिन इन्वेस्टर्स के लिए ये बहुत बेहतरीन मौका निकल के आएगा।